नमस्कार आप देख रहे हैं लोग तंद्रम मैं हूँ आपके साथ अक्षे है। सर्दी के मौसब में भी राजनी का मिजाज गर्म हो चुका है। बीजेपी के लिए ये एक मजबूत दाउ माना जा रहा है। मिशन 2019 के लिहाद से बीजेपी ये दाउ चलने की खायश मन तो है। लेकिन डर इस बात का भी है कि कहीं खुद की पार्टी के वीतर घमासान नमच जा है। और इसलिए सरकार इस रिपोर्ट के लागू करने की जल्दबादी नहीं दिखा रही। ऐसे में सवाल इस बात को लेकर उठ रहे हैं कि साल 2001 में ततकालीन मुख्यमंतरी राजनाथ सिंग का ये फॉर्मूला क्या वाकई कारगर साबित हो सकता है। क्योंकि राजनाथ के मंतिरी रहे अशोक यादव आदालक की शरण में तब चले गए थे और समित की इस रिपोर्ट पर कोट ने रोक लगा दी थी। और सबसे महत्मूल ये कि अगर ये सिफारिशें लागू हो भी जाती हैं तो क्या वाकई आती पिछड़ों और आती दलितों के स्थिती में बदलाब हो पाएगा। दरसल यूपी में एक बार फिर आरक्शन के आग में सियासी खिचड़ी को पकाने की कोशिश की जा रही है। के आरक्शन के अंदर आरक्शन देने की तैयारी की जा रही है। सरकार इसको लेकर अभी मंधन कर रही है कि उससे फायदा पहुचेगा या फिर नुक्सान। यानि सर्द वहसा में सियासी तापमान अब चड़ने लगा है। आप भी देखे हमारी ये रेपोर्ट। के तैयारी में है क्योंकि दिल्ली की सत्ता यूपी से ही तया होती है। बीजेपी यूपी में हुए उप्चुनाओं में हार और सफा वस्पा के गटजोड को शेकास देने के लिए आरक्शन में बटवारे की नीती बना चुकी है। ये फॉर्मूला 2001 में राजना सिंग ने इजात किया था लेकिन अदालत की चौकट पर पहुँचकर दम थोड़ चुका था। आप खुद यूगया अतनात ने विदान सभा में अति दलिट अतिपिशनों को आरशन देने की बात कहीं और तभी से सामाजिक नयाय समीति अप इस फीज़ आरशन के लिए भी दलिट, अतिदलिट और महादलिट तीन इस्टोइनिया प्रस्तावित की गई हैं। आरशन के बीतर आरशन का एक फॉर्मला विहार जैसे राजय में हिट है। उसी तरच पर अब उतरप्रदेश में भी ऐसे ही आरशन के बिशात बिचाने के तयारी है। बीजेबी सरकार के इस दाउं पर विपक्ष ने तेज समले कर दिये। बारती जनता पार्टी और आरसेस बिलकुल उसी रास्ते पर हैं जैसे अंग्रेज की बाटो और राच करो। ये उसी रास्ते पर हैं ये चाहते हैं कि बाट दो और राच करो। लेकिन बाटना क्या चाहते हैं ये लोग आरच्छन छीनना चाहते हैं पिशड़े और दलितों का। उनको और कमजोर बनाना चाहते हैं। अब यूपी सरकार की सामाजिक नियाय समिती की सिफारशों को लेकर जाती ये गोलबंदी शुरू हो गई बीजेपी अतिपिछडा अतिदलित दाउं को बहतर और मजबुत फिकल्प मान रही है बीजेपी मिशन 2019 जितने के लिए ये दाउं खेलने जा रही है लेकिन पार्टी के अंदर ही घमासान है अतिदलित अतिपिछडा कार्ड के जरिये बीजेपी यूपी में बुआ बबुआ के संभावित गटजोड की कार्ड करना चाहती है लेकिन इस ब्रमास्तर गए सियासी जोखिम भी बहुतेरे हैं लिहाजा बीजेपी खेमा सधे अंदाज में कदम आगे बढ़ा रहा है लेकिन इस मुद्दे ने सुबे के सियासी माहौल को सरगर्म कर दिया है या तो एक बार फिर देश के सबसे बड़े सूबे में आरप्शन की आग में सियासी खिचड़ी को पकानी की कोशिश की जा रही है हाला कि अभी इसके नफ़े नुकसान का आकलन भी किया जा रहा है लेकिन सवाल इस बात को लेकर भी उठ रहे हैं कि अगर सरकार की ये कवायद रंग लाती है तो क्या वाकई में अती पिछड़ों, अती देलितों के अच्छे दिन आएंगे आज हम इसी पर चर्चा करेंगे सभी खास महमान हमारे साथ जोट चुके हैं सबसे पहले अपने दर्शकों के मुलाकात, अपने आज के सभी महमानों से मेरे साथ नोड़ा स्टूडियो से प्यूश पंद जी हैं, आप वरिस्ट पत्रकार हैं डॉक्टर आर्के पर्मा जी लटनों से हमारे साथ जोटे हैं, आप पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं अपना दल के मनुज यादव आप नेता हैं समाजवादी पार्टी के पार्टी का पक्ष रखेंगे आरुन राजभर जी हमारे साथ इसकारकरम का हिस्ता हैं, आप महासाचेव हैं, सुहिल देव भारती समाज पार्टी के, साथी अरबिंद यादव हमारे साथ जोड़े आप प्रवक्ता हैं, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के और वारा नसी से अशोक पांडे हमारे सा का हिस्ता है आप प्रुवक्ता है भारती जंता पार्टी के और कुछी देर बाद डॉक्टर कोलेश और फिरदर्शी हमारे साथ होंगे जो कि दलित चिंतक हैं बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे साथ इस कार्टर में शामिल होने के लिए शुरुवात अशोक पांडे जी म हम को सबका साथ सबका विकास पर आये थे तो हमको उसकी चिंता है हम चुनाव को जिस्ट में रखके नहीं हमने किया है यह समाजिक नयाएक समीटी की रिपोर्ट के अथार पे उसके पहले हम सब दली तब पिछडी जात के लोगों का हमने समिलन किया और केस्व मौरिया जी हमने उन जातियों के लोगों को बुला के उनसे फिडबेक लिया है उस आधार पे उनके प्रगत के लिए हम आगे जो है लागू करना चाहते हैं दूसरी बात है हम लोगों के दिमाग में कहीं भी चुनाव नहीं है हम इनके विकास की बात करते हैं सुप्री कोट ने जी तर अरुन राजHelp जी आप लोगों को लग रहा है कि आप लोगों के तीकर प्रहार काम आगया जोगे आप लोग पिछले काफी वक्थ से इस बात की मांग कर रहे थे कि सरकार इस दिशा में कोई कर दम आगे बढ़ा नहीं रही है आप लोगों ने चृताबली भी दी थी कि पिछडे समाज के लोग है उनके बैटा बेटी अब तक आजादी के बाद से अब तक लेकर चैंशी सहे राघत में इस बाद को लेकर कि साजी से हम लोगों को 9 इस दिन हमारी सरकार बनेगी उस दिन हम इस फार्मूले के लागू करेंगे। उसे कहना चाहता हूं कि आज एक सल आट महीना हो गया सरकार बने आपने सामाजिक न्याय समीतिक रिपोर्ट दो हजार दो में लागू हुई और इलहाबाद हाई कोट ने तीन अक्टूबर दो हजार को फैसला दिया जो जातियां अपनी आवादी से अधिक आरक्षड का जातियां जागरूक नहीं थी इन लोगों को हिस्ञेदारी नहीं मिली है उनको हिस्ञेदारी दिलाने की बात कर रहे है कि सब्का संथ स्बका विकास में इससे कूछना चाहता हूं कि कि single भागिदारी हूई ।ो बड़े लोगों की सब्सक्रीla बोटका इस का है कि यहीं काम हुआ है कि इसमें सवर विरादरी के लोगों का हस्ता छेफ हुआ न तो उसमें पिछड़े समाज का अश्ता समाज का नालब संख्यत समाज का आप सबका साथ सबका विकास की बात क्या करते हैं कि आप लोग यह कर रहे हैं कि आप लोग मांग तो पिछले काफी वसके कर रहे हैं कि अरुन राजबर्य आरुषिण के इसकि वह करने जा रहा है पूलिस की भरति करेंगे पिख्डवे और दमादर प्रति के सब्खा करेंगे लेकिन अरुन राजबाट जी आप सुन तो लीजे आपने अपनी मांग भी रख दी और हम बात आरक्षन की कर रहे हैं कि आरक्षन के भीतर आरक्षन लेकिन आपको पता है ना कि यह फॉर्मूला हिट नहीं हो पाए था आपने खुदी जिक्र किया कि तत्कालीन मुख्यमंति प्रियास किया था लेकिन मामला कोड तक पहुंच गया था इस बात की कोई गैरन्टी है कि लागू हो पाए वह तो रिपोर्ट वर रिपोर्ट तो उन्होंने तो प्यार किया था लेकिन वह सरकार है इसके बाद को माननी राजनाच जी ने अगर समाजिक नएस अवितिक रिपोट तयार किया है रागमेंदर जी के नेतित्र में अगर एसी रिपोर्ट साउब दी गई है कि PCS की भरती में एक भी परसेंट और ती पिछड़े और ती दलित की भाइडारी नहीं है जब मानी मुख्यमंत्री जी को इस बात का पता चल गया है तो इसका भी भाजन क्यों नहीं कर रहे हैं अगर उनको रिपोर्ट मिल गई है तो तब काल इसको लागो करें चले खी, अब मैं दोबारा आपके पास हम इस पर भी बात competitors करेंगे मैं दोबारा आपके पास आउगा तब आप अपनी बात और रखियेगा मैं डॉक्टर आरके वर्मा जी आपके पास आ रहा हूँ क्या वाकई में आपको लग रहा है कि आरक्षन का लाब देने में पिछली सरकारों ने एक खास वर्ग को ज़्यादा तरजी दी जी जो बिशे है पहले मैं उस पर आना चाहूँगा अभी मैं अधनी राजभर जी को मैं सुन रहा था समाजिक ने आज समित्ती 2002 में बनी और आज इतने वर्सों के बाद जो आरक्षन के अंदर आरक्षन की मांग की जा रही है समित्त ने अंपनी उस रिपोर्ट को प्रस्तुत करने का कार किया है तो पहले तो मैं यही जानना चाहूँगा कि उसका आधार क्या है आरक्षन में क्रीमी लेयर की जब ब्योस्था है कि जो आर्थिक रूप से सम्रद्ध परिवार है प्रीमी लेयर के अंतरगत आता है तो उसको आरच्छन का लाव नहीं मिलेगा तो हम कैसे मान सकते हैं कि कुछ विशेश जातिया ही आरच्छन का पूरा फाइदा उठा ली दूसी चीज़ यह है कि सासन प्रसासन में या किसी भी नोकरी में किस जाति की कितनी भागिदारी है और उस जाति का जातिगत आकड़ा क्या है जब तक समित इस बात को सरजवनिक ना करे तब तक उसकी आबादी का आकड़ा नहीं आ जाता है जब तक सामाजिक न्याय समित की यह बात को मानना कि आ सबसे पहले सभी जातियों का जातिगत आकड़ा आजाए उनका आर्थिक और सच्छिक आधार क्या है उनका इस पर आपके पास आ रहा हूं दोबारा आ रहा हूं फिर आप अपने इस पे उसमें चर्चा तो नहीं किया ने सर हम चर्चा कर रहें ना आज पिर इस मुद्दे को लेकर सियासत जर्म है तो क्या इसको सिर्फ सियासत के साथ जोड़ कर देखा जाना चाहिए सिर्फ मिशन इलेक्शन को फद्र हैने की कोशिश के तौट पर या फिर वाकई में चिंता है अधी पिछलों अधी दलितों क पूरा मौका दूंगा आपको अपनी बात रखने का और डॉक्तर आरक्षन की बीतर आरक्षन का यह फॉर्मूला बिहार जैसे राज्यों में तो हिट है लेकिन जूपी में हिट कर जाएगा इस बाद की कितनी संभावना है देखे हमारे सम्मिधान में जिस चीज का प्रवधान है और अगर सरकार मौझूदा सरकार वो करना चाहती है सम्मिधान के अनकूल तो कर सकती उसमें उसको कोई रोक नहीं सकता लेकिन महत्पूर बात यह है कि अगर कोई चीज आप लाने की बात कर रहे हैं तो आपकी मंसा कैसी है वो सबसे महत्पूर है यह मेरे पास इनका संकल पत्र है और इस पे संकल पत्र में एक लाइन लिखी है पहली कि डेड़ लाख रिक्त पदों को सब्वेदानिक आरच्छन विवस्था का सम्मान करते हुए बिना जाती और धर्म के पच्छपात के सिर्फ मेरिट के आजार पर भरा जाएगा विभाग के रिक्त आरच्छित पदों में एक साल के भीतर भर दिया जाएगा यह मेरी लाइ देता है उस भरतियों को बीजेपी ने बंद कर दिया कि अब उत्तर प्रदेश की सरकार कोई भी फोर्ट क्लास की जगें नहीं निकालेगी अगर नहीं निकालेगी तो आप यह बताएगे कि उसमें आरच्छन तो लागू नहीं होगा जब आरच्छन नहीं लागू होगा तो हमारे जिनका जिक्र जिने बातों का जिक्र हमारे राजवर्जी कर रहे हैं जो बहुत पीछे लोग रहे गए उनको अगर प्रदेश के फोर्ट क्लास की नोकरी में प्रिश्च भागिता नहीं मिल पाएगी बीजेपी की एक जो आसना अदेश इनका आ गया तो इसके ब पर मुस्लिम समदा के लोगों की भी हम बात कर रहे हैं कि मुस्लिम अलपिस संक्य को को लिए भी करेंगे यह वादा खिलाफी के आरूप तो आप लोगों पर भी लगते रहे हैं आप लोग हिम्मत क्यों नहीं जोटा पाए देखिए अच्छे जी आधनिया राष्ट यद् हमलों कूदा ऑंड है उस्वान आपने क्या कुछ काति सवाल आपके नियत खड़े होंगे मैं दोबारा मनुष यादव जी आपके पास आँगा आर्विंड यादव जी सर राजबर साब मैं आँगा थोड़ा सा धैरे रखे ना मैं आपके पास आँगा इसको अगर चार्चा को बहतर तरीके से करेंगे तो हमारे धर्सकों को भी समझ में आएगा वो बेचारे जो आर अगर मिलता है तो किस तरीके से मिलता है और किस तक मिलता है और अगर मौजूदा विवस्ता कर दी जाती हो तो उसके बाद किसको फायदा होगा कितना होगा यह बहतर तरीके से समझ आएगा मैं आजबिन यादव जी आपके पास आ रहा हूं आपकी पार्टी कि क्या कुछ सोच है इस आरक्षन प्रिक्या को लेकर जिस पर हाला कि अभी भी हम कह रहे हैं कि कवाय चल रही है अभी सरकार खुद इस बात का आकलन करने में जुटी है कि कहीं इससे नफ़ा होगा या नुकसान तो नहीं हो जाएगा देखिए आज परगसी समझवादी पार्टी के निता मानिनी असरी सिउपाल सिंग्यादो जो इने साफ कह दिया है अभी आप पहले चलाए भी हैं कि जिसकी जितनी हिस्से आवादी है उसको इतनी हिस्सेदारी मिलने चाहिए रही बात उन्होंने साफ किलियर तरीके से बता लिया हिए दूसरी चीजे जो यह राजबर जी कह रहे हैं कि नोकरी नहीं मिली पूलिस में इनके पीटा जी एक बार बलिया में अंट संट बोल देते हैं मैं इनको साफ तरीके से बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके पिछोरों अत्री पिछोरों की बात करते हैं, आप बता दीजिए कि अपने पार्टी में ये तिकर्म बाजों की जो बना रखिये हैं, राजबर्सники आपके पास ही आ रहा हूं. रही नोकरी की बात कर रहे हैं, मैं आपको साब तरीके से बताना चाहता हूँ, ये केवल पिछडों को तोड़ना चाहते हैं, ये दलितों को तोड़ना चाहते हैं, ये नहीं चाहते कि दलित और पिछड़ा ये को करके रहे, इनकी अपनी राजनीती तिक्रम बाजो की राजनीत और तिक्रम बाजो की पाटी इनकी चलती रहे बाप बेटे मंतराले संभाल रहे हैं और जिस तरीके इन लोग की ब्यान आते हैं इसको उत्तर पर्देश की जो अतिक पिछड़ा समाज है बहुत अच्छे तरीके से समझता है मैं कहता हूँ कि केवल तीन ही लोग पार्टी चलाएंगे क्या जब समाजवादी पार्टी में वो सरकार में सबको पता है आप लोग है उस समय जिसके गोद में बैटे हैं उसी को लात मारने का काम करते हैं पैरों से मारने का काम करते हैं कि हम सबसे बले रहां जिसके नौकरी के पास मौका था अब भले ही आप एक नई पार्टी है लेकिन इससे पहले जिस पार्टी में आप थे जिसकी सरकार थी उस वक्त क्यों कदम में उखाए गए मैं अब आँगा राजबर साब मैं आपके पास आ रहो लेकिन प्यूश्मन जी एक रेक्शन आप से क्योंकि इस डिबेट के दौरान जो सबसे जादा स्वार सुनाई दिये कि जिसकी जितनी भागेदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी क्या ये फार्मूला ठीक है नहीं देखे हाँ ये तो है यह कि जिसकी इतनी भागेदारी है जिसकी जनसन क्या है उस हिसाब से उसको मिलना चाहिए लेकिन सबसे बड़ा पेच यही है कि आज तक जो है ये बात कही गए थी कि जातिका सर्वेक्शन जो कराया जाए और उसकी रिपोर्ट जो है उसको पब्लिक किया जाए जे लेकिन तमाम पार्टengo ने उसको बहुत बड़ा है दर के मारे कि उनका वोट बैंक उनके हाथ से खिजक न जाए ये सरवेक्शन अभी तक जो है इसको जो है पब्लिक ॡॉमेन में नहीं रखा गया है लेकिन निक्श्छी नहों की जिसकी आबादी ज्यादा है उस वो सारा सारी चीज ले जाए बात इंसाफ की है और क्योंकि यह पूरा का पूरा सोशल जिस्टिस का अधार पर बना हुए आरक्षण का जो सिद्दान्त है वो तो उसमें सबकी सबका हिस्सेदारी होनी चाहिए जैसे यह फर्मूला ह ने उसको नहीं प्रकाशित किया है तो यह कैसे पता लगा कि कौन सी कास ज्यादा बैकवर्ड है कौन ज्यादा बहुत ज्यादा बैकवर्ड है तो यह इतना गड़ मगड़ा इसके आद यह बहुत कठे निस्तिती को कई बार यह सवार उठे भी थे यह यूपीय सरकार ने कि दोजार ग्यारा के टाइम में यह बात कही ती और दोजार चौदा के चुनाओं के पहले उन्होंने जो है नेशनल कमीशन नेशनल कमीशन फॉर बैकवर्ड क्लासिस को यह कहा भी कि साब आप इस पे एक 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 रिपोर्ड बनाई है जो कि दोजार पंदरा में उसने केंड़ी सरकार को लेकिन अभी तक viene कि नहीं हो रहा है क्योंकि यह बहुत दिक्कते में कि कैलकुलेट कि साथार पर करेंगे यह बहुत बडी क्फैग से चुछिय बात हो हिस्सेदारी होनी चाहिए मिलना चाहिए लेकिन दो बात है इसमें देखिए एक सलूशन क्रीमी लेयर वाला भी होता है जो नहीं सरकारे कर रही है दूसरा यह है कि यह एक वोट बैंक की राज़ी को कि चुनाओं के कुछ समय पहले यह बात होती है उत्तरफरदेश का चुना आपको पता है कि अगर यह बात होती है इसको लागू करते भी हैं तो इतनी जल्दी होगा नहीं और तब तक जो हो जाएगी चुनाओं की तो यह सर्कार इस पर विचार कर रही है और इस पर फैसला हो सकता है मैं अरुन राजबर जी आप आपके पास आँगा इसे आप लोग अपनी जीत के तोर पर फिलाल देख रहे हैं क्योंकि आप खुद इस बात को स्विकार कर रहे हैं कि हम पिछले काफी वक्षे मांग इसी बात को लेकर कर रहे थे कि आती पिछणों और आती दलितों के किया और मंडल कमिसन में इन्होंने 27% पिछडों को हिस्सेदारी दिया कि 100 सिपाही की भरती होगी तो 27 पिछड़े जाती के लोगों की भरती होगी पिछड़े जती के लोगों के होगी चार बार बसपार ने सरकार बनाया चार बर समाजवादी अधिल्ट समाज या जब इनके बेटाप है आपकि किसी ऑगाउares लेंगे एक परसेंट किसी गाउं में आप सिपाही दरोगा बाबु चपरासी लेखपाल अपती पिछड़े अती दलित के बेटा बेटी के नहीं पाएंगे। इनको अधिकार दिलाने के लिए अगर समाजी की रिपोर्ट रागार मिल गई है मानी मुख्यमंत्री जी को तो मैं चाहता हो कि मानी मुख्यमंत्री जी उसको तत्काल लागो करें। सिपाही भरती में काम्याब हुए केतने आएस पीसे अज बन गए कोशाक्रे हैं आप लोगों के पास। 3 अक्टूबर 2013 को इलाबाद हाई कोट का जजमेंट आप देख लीजिए उन्हों ने समाजी की रिपोर्ट के अदाथ पर क्या जजमेंट दिया था उसमें अगर आप देखेंगे तो इन्हेंनों पस्ट कर दिया है कि जो मजबूत जातिया पिछड़ी जाती में है उन्हों पिछड़ों को सबसे ज्यादा हिस्यदारी अकेले लूटा है अंति दलित में जो दलित समाज में जो मजबूत जाती है ते उन्हों ने हिस्यदारी लूटा है तो उसको भी भाजन करने के लिए 3 अक्टूबर 2013 तो फसल आई गया लेकिन समाजवादी पार्टी उसे समय लेकिन उसमें जब हम लोगों ने आवाज उठाई तो उस आवाज को सुप्रीम कुट ले जाकर इस्टेल लेकर इन्हों ने भरती कर दिया तो इस बात को जब हम लोग सरकार में आये हैं मानियमिस्टाजी ने कहा कि हम चुनाव से पहले इसको लागू करेंगे अगर चुन यूपी में आरक्षन किया कि जिसको लेकर अपनी सियासत को चमकानी की कोशिश की जा रही सबाल यह यह चुनावी स्टन के तोर पर देखा जाए या फिर वाकई में अती पिछनों अती देलितों के पीछे चिंता है सरकार की सभी खास मेमान हमारे साथ बने हुए हैं मैं अ सिफारिशों को लागू करने की रफ्तार इतनी मंद क्यों हैं यह भी उम्परकाश राजबर्स आपकी तरफ से सवाल उठाए गया था हम मजबूत सरकार लेके आए हैं और जिन लोगों ने उनका हक छीना है अब देका है उत्तर प्रेश जो भी सरकारे रही है चार्ट विशेष के दरोगा से लेके अशोप पांडे जी अभी आरुन राजबर्स नहीं आरुन राजबर्स ने साफ कहा कि अगर 2019 के पहले सिफार लोगी डल है और राजबर बंदूओं के लिए सुहेर देऊ हम लोगे मूती लगवाया देन चलवाया तीन लाजबर्स ना सभाम देजा इनके प्रिकार यह को मंत्री बनाया और राजबर्स मंत्री है हम सबका साथ सबका विकार चाहते हैं देखेगा जो रिपोर्ट कितना आपने इस्यदारी दिया है जितना आपने 700 सरकारी वकिलों की भर्ती किया है उसमें भी दिखिया कितने पिछड़ोती दलतों के इसी बात को जब मैं कहता हूं तो मुझे बगावती कहा जाता है पिछड़ोती दलतों को अधिकार दिलाने के लिए उनकी भागिदारी कि शमता थी उस समय और आपने बना दिया क्या मन उसमें भी दलीत आती दलीत कि पिछड़ों की समझने का प्रयास करेंगे कि इसमें भी आपत्ति आप लोगों को क्या है लेकिन मनों जादफ जी अशोक पांडे जी तो शायद इशारों में कहना चाह रहे हैं कि जिसके दोस्त राजभा जी जैसे हो तो दुश्मनों की जरुवत क्या है इसी बात में हमारे सायोगी दल है इनके रादनी करने का अपना करिका है यह दूसरे रादनी पांडे पांडे जी सुन लिजे मनों यादर भी को सुन लिए फिर मैं आपके पास आ जाओंगा सर दोस्ती में यह भा बात रखनेंस और यहां को बोला नहीं रहा हम राजभार साहथ को का धिकर कर चुके हैं जो बात आप कहरें इन तमाम बातों का दिकर हम कर चुके हैं थोड़ा सब पेशन्स रखे ना सर हम यह भी जानेंगे और अरक्षन का अगर फायदा पहुंचेगा तो उनमें ते कितने दार होगा कितने आई-एस निकलेंगे आरक्षन मिलने की क्या गैरंटी है देखिए मैं आऊंगा ना राजभर साथ आऊंगा मैं आपके पास आऊँगा है उस मैनेफेस्टों के उन्होंने पट्टी बांद लिए राजभर साहब ने अगर फोर्ट क्लास की नोकरियां बंद कर दी सरकाने तो अब बसती है भाबु की कलेक्टर की यह की पीएस की पीएस की उसके लिए इन्होंने लिखा अपने कि सबह सभी लर्के लर्कियों को कच अबारा तक फिरी सिच्छा देंगे उनको मुफ्च देंगे सब कुछ ड्रेस कोड़ पैंड जो कुछ भी है किताबे कापी सब फिरी देंगे वो नहीं दे रहे हैं उसके लिए राजभर जी मुह में टेप लगाके वैटे एक बात और ग्रेजुएट तक यह निसुलक प्रिवारों के बच्छो को उस इच्छा में और दलीतों को पांचो करा निकी आप कि आपके कितने समाज के लिए बोलते थे फिर गुलामी करने के लिए थे सब्दा में आप मैं कहता हूं बात करो ना कि आखिर इस देश के इतने पर सब्सक्राइब नजर नहीं आया हूं हमें सरकार को हुआ है ना दिखाता हूं जिस सरकार मुझे पढ़नी हुई जी जो इस देश के पंद्रा पर संट लोगों को मिला है बोलो ना जो पहले 27 परसेंट जो अभी खोकी आना है कल अमुबादे अब तो मात बिगर जाएगी तो अभी जो 27 पर यानि मौकर के नजराकत के हिसाब से जवाब की राजनीती होती है मैं राजबर साथ जो राजबर साथ की चिंता है उनका साफ तोर पर यही कहना है कि समाजवादी पार्टी के शाहसन में आरक्षन का जो फाइदा यादव सुनार कुर्मी डाढ़ोर समेत कुछ जातियों को मिला तक्रिबान 12 जातियों का आकलन उन्होंने किया है कि इनको ज उनको मिल जाए तो दिक्कत क्या है उनके सासनकार की एक जातियों को नामने क्या प्राइद कर रहे हैं यह गरत है निनी संदेरिक से गलत राजबर्दी बहुत है और सक्से महत पूर बात है मैं वो तो यह आरोप लगा रहा है ना मनो जादव जी वह उनका सीधा आरोप है क सब्सक्राइब को पहुचा है क्या इसलिए आप लोगोने कुछ कदमने का मतलब क्या यह बताईए अभी जब आप आप यह आप नहीं आप मैं अगर आपकी बात भी मान लेता हूं और राजबर साब का भी दर समझ लेता हूं तो आखिर परिश्टितों में परिवर्तन क्य आपके पास आउगा उसमें रेट नहीं तो नहीं है ना डॉक्साब आरक्षन की वैवस्ता नहीं तो नहीं है मुझे यह बताईए कितना उत्थान हुआ उन लोगों का जिनको अब तक आरक्षन का फाइदा पहुच रहा था मैं आपकी बात से सहमत हूँ मैंने पहले भी यही तत्थ रखे हैं कि जो आरच्छण की जो समिधान की जो आरच्छण के परती जो मूल भावना थे उस भावना के अनुप जो भी तक जो आरच्छण का अनुपालन हुआ है आवी तक सासन पर सासन में first class से लेकरके fourth class तक किस जाती की आवादी कितनी है उसके सापेच सासन पर सासन नौकरियों में उसकी हिसेदारी कितनी है जब तक यहाँ आकला सारजुनिक ना हो सकत जाए तब तक इस बर बात करना मुझे लगता है कि इंसाफ नहीं होगा दूसरी चीज जो कुछ लोगों को ये लग रहा है कि आर्चन का लाप एक मिसेश जाती के लोगों ने ले लिया या कुछ लोगों ने ले लिया मैं इस बात की चर्चा करना चाहूँगा गरीबी हर जगह है गरीबी अपर कास्ट में भी है सवणों में भी गरीबी है मैं तो इस बात से सहमत हूँ कि हर एक जातिका जातिगत आकड़ा निकाल ले और सासन प्रसासन नौकरियों में उनकी सावागिता कितनी है उसका प्रत्सत निकाल ले आर्थिक सेचिक आकड़ा न नहीं है कि आर्थिक अधार पर लो इस्तिति के आधार पर और आरकशन की व्यश्वता ने सिथोक्ष yapmış है जोड़िये हूँ मैं के रहा हूं कि आरथिक आधारने स्कुर्मी विश्वारहां पर लिए जीए आभग मत अगर द करके overseas चार अधार परसेंट लेदी की एकतार नहीं चल पाएगा तो आप बता दीजिए कि आर्थिक अधार प्यार अच्छड दे देने से देश चल जाएगा जो दबे कुछले लोग हैं सर आजादी के बाद से जो आरक्षन का फाइदा जो पहुंचना चाहिए था जिस लिहाद से पहुंचना चाहिए था अगर फायदा पहुंचा तो आज क्यों हमें बहाईश करनी पढ़ रही है अगर फायदा पहुंचता तो क्यों हाँ जंग लड़नी पढ़ रही है एक जाती तो दूशी नहीं जाती है कि राज़ी दिक रोटिया सेक रही है बीजेपी के गोद में बैट करके जो मोह खोल ले रहा है इनकी हिम्मत नहीं थी कि वीजेपी के सत्ता और सासन में कभी मुह खोल पाते हैं अरुन डाज़वेजी रवाब दीजेए फिर मैं प्यूश जी आपके बात देनी चाहिए और दूसरी चीज़ अच्छा जी एक मिला डॉर सुन लीजी है मैं आओगा थोड़ा सभर की इनको आवाज बुलग करा वहाद हो अगर किसी ने सब्सक्राइब ने दिया अच्छा मुगे यह बता दिये अरविंद यादव आरविंद यादव और वियादव आदव अरविंद यादव यादव आदव मेरी बात सुनिए राजब्साब मै आपके पास आ रहा हूं हम इसलिए कह रहे हैं कि आगर जब यादव आरविंद यादव जी मुझे यह बताईए ना पती का बेटा सी ओपन गया होता राजबर साहब यह पता चाहिए कि कौन होगा है कौन होगा है कौन होगा यह देश के लिए अच्छा नहीं है अगर आप लोगों का पहला चाते हैं तो पैमाना काबलियत रखिए मैं अर्विन यादव भी आपके पास ही आ रहा हूं क्योंकि आप जिस बात का दिक्र कर रहे थे मैं एक चीज़ आप से समझना चाह रहा हूं राजबर साब को आरक्शन का फादा सिर्फ इस बात के किस्ति नहीं जो लोग गाउं में वन चिता हैं ऐसे राजबर अगर जो बीजेपी के गोद्य बैट की बोल्ट है ना ऐसे बात उसी क्रीमी लेया की हो रही है ना जिन लोगों ने अब तक मालाई का कि आप कम तेकां उनको तो मौका दो जो उसके हगदार हैं तीक है और इन अनूर राजबर से कह दिजिए मैं कहना चाहता हूं अच्छा जी कि अपने जाकर के देखे अपने पिता के दिखाये हुए सर्मार्ग में चलना इसलिए इतना बोलना है चले सर वेक्तिगा टिपणियों से हम थोड़ा परहेश करते हैं प्रिप्या करके वेक्तिगा टिपणियां ना हो जो कि हमारे दर्स्तों का समय जाया होता है मैं प्यूश पंद जी आप इस बात से इतफाक रख रहे हैं जो क्रीमी लेयर का जिकर आप भी कर रहे हैं एक आपने कहा कि आकलन सबसे पहले तो होना चाहिए कि कौन ती जाती कितनी है और क्या इस्तिती है ठीक है यादब जी जितना दलितों को सम्मान मिला ना जितना सम् जितना सम्मान मिल रहा है तो यह कौँन है क्राइब के शाब ले रही है कि शारेस चाहिए क्योंकि वह इस जात इसे बेलॉंग करते निश्यत रूप से देखिए कुछ हद तक है हाना कि जो है कि जो आरक्षण का लाब ले रही हैं जाती हैं उनके लोग इसका विरोध करते हैं क्रीमी लेर के सद्धानत का लेकिन देखिए उन जातियों को क्योंकि उनके पिछड़ेपन को दूर करने के लिए और आरक्षण है और जब आप उनकी एक पीड़ी इस सिस्तर पैजाती है कि उसके माली हालात बहुत अच्छे हो जाते हैं तो निश्यत रूप से जो है उसको नहीं मिलना चाहिए फिर वो इस इस हालात में उसके बच्चे पहुंच जाते हैं कि वो मतलब आगे बढ़ सकें समाज में और दे कर सकते हैं कि जो लोग इसका फाइदा ले रहे हैं उनको आप स्वेचे की रूप से सोड़ देना चाहिए बलकि मैं तो यह कहूंगा कि देखिए मोदी जी जब आये थे प्रथान मंत्री बने थे बड़ी बड़ी बाते कही तो यह भी कहा था कि साब जो गैस छोड़ दीज गया है तो लगातार पॉलिटिकल पार्टी अपने फाइदे के लिए वोट बैंक के रूप में मुझे अब भी लगता है कि देखिए इसका इसमें कुछ होना होना नहीं है क्योंकि टाइमिंग की बहुत बड़ी बात होती है अब चुकि चुनाव है 2019 में इसलिए मैसेज द लेकिन उसे पहले डॉक्टर आर्के वर्मा जी एक रेक्शन में आप से जरूर चाहूंगा तो कि जिस बात पर अभी आरविन जादव जी और अरुन राजबर जी एक दूसरे से उलज रहे थे और साथ में मनोर जादव जी भी क्या वाकई में आपको लग रहा है कि क्रीमी लेयर जिसको कहा जाता है वो आज भी इसका फायदा नहीं उठा रही आरक्षन का और क्या उन्हें जरूरत है आप तो हवाई जहाज में उड़ते हैं हेलिकॉप्टर में उड़ते हैं आपको आरक्षन की क्या जरूरत वोम प्रकाश राजबर जी जैसे नेता आपको आरक् की लेर की परिभाशा में आ रहा है तो उसको और अरच्छन का लाब नहीं लेना चाहिए और जिनको अभी तक आवरसर उपलब्द नहीं हो पाया है तक है को उनको उपलेवड़ कराया जाए नीति सरकार के दोरा हमेशा इसी बनाई जानी चाहिए कि जो उपेचित बंचित है चाहे किसी भी जाती मज़ाब धर्म से तालुकात रखते हो उनको आउसर उपलब्द कराये जाने की नीती बनाई जानी चाहिए मैं इस बात से सहमत हो क्रीमी लेयर के इंतर जो आते हैं जिनके आर्थिक और सच्छिक आधार मजबूत हैं उनको आरच्छन का लाव नहीं लेना चाहिए अब तक जो क्रीमी लेयर की बात जो चल रही है इसको कैसे अलग करेंगे एक तो बड़ी चुनोती यह है और दूसरी जो इससे पूरी शर्चा के दौरा निकल कर सामने आ रही है कि जब तक आप आकलन नहीं कर पाते हैं कि आती पिछलों में कितने हैं आती पिछले या फिर आती दलितों में कितने पिछले दलित हैं उनकी पहचान कैसे हो पाएगी कैसे फायदा पहुंचेगा जिन तक पहुं लेकिन आज जब 6 लाग क्रीमे लेयर था तो उस समय कुर्मी पटेल क्यों आरक्षर कलाब उठा रहे थे वो तो आर्थिक और समाजी का स्तर से तो मजबूत थे कि अब कमजोर जाती है एक तरफ लाइन लगेगी अलग अलग लोगों की अब पिछला वर्ग की बात की जाती है उसमें शामिल करने की जो अब तक जानकारी निकल कर सामने आई है हला कि लागो ने के बाद परददा चल पाएगा कि असल में शरकार की क्या योटना है अति पिछला में उनसर जातीयो को और सरवाधिक पिछला में 79 जाते नाईनना बीनाइन उन्हें झालीच सामिel किया गया वह अगर धलितों के अगर बात कि जाए तो चार जाते या डलित वर्ग में अति दलित में दलित में 46 46 46 क्या आपको नहीं लग रहा है कि जो महादलित हैं आती दलित हैं या फिर आती पिछला है सरवादिक पिछला हैं उनको फाइदा मिले क्रीमी लेर छोड़ दें जिनको अब तक मिला फाइदा पहुचाने के लिए देश के बारहराजियों में ये ब्यवस्थाएं लागू ह और मानी मुख्यमंत्री जी को 36 गड़, जारखन, बिहार, उत्तराखन, उत्तरांचन इन जगहों से इनको सरवे मंगा लेनी चाहिए कि वो किस तरक्या से वर्गी करण करके उनको इसेदारी दे रहे हैं आज इस बात की जब समाजिक नयाज समिती की जो रिपोर्ट PCS की आ कि व्यवस्ता लागू है तो आशोक पांडे जी उन राज्यों के आधार पर वर्गी करण कैसे कीजिएगा उसके लिए तो गड़ना करना जरूरी होगा ना समाजिक नयाय की जशा में हम नियत साफ़ पर काम कर रहे हैं जब हम लागू करेंगे तो निश्ची तौर्ब पांडे जी आपके सहयोगी ही आप लोकों की नियत पर सवाल उठा रहे आप नियत की बात कर रहे हैं है आपने साफ नियत के साथ दिया है कि हमारे सायोगी भी राने की दल में हैं दूसरे दल में हैं सायोग कर रहे हैं लेकिन निश्चित ताहल पे जब हम लागू करेंगे तो उस्चे वह भी सामस होंगी इस बात को जनता के सामने बताओ नहीं के पहले लागू हो पाएगा लागू करेंगे लागू को भी उसका फाइदा मिलेगा प्राइबरेली में देट जेल में बंदूप पहुच जा रही है पीना अधिकारियों के मिली पहुच जा रही है मनोज यादबी मैं आपके पास आउंगा यह बड़ी हैं कि एक तरफ यह भी कहा जाता है कि हमारा भी बड़ी पैमाना है तो जता है वागू हम इनी बातों में उच्छे रहते हैं तो हम इन बातों में राजबर साथ प्लीज चार जाती आदेड जाद प्लीजर शाध मत बनाइए अब मुझे लोक सबाके स्पीकर के शांत रहें शांत रहें प्लीज थोड़ा सा धरे रखि इन तमाम बातों में बहस करने के बजाए आपको नहीं लगता कि आरक्षन को लेकर विचार की जाने की ज़रूरत है आर्थिक इस्तिती पर जो हम इससे पहले भी बात कर रहे थे कि आर्थिक इस्तिती के आधार पर अगर आरक्षन की वेवस्था हो मत देखें कि मुसल्मान है हिंदू है ठाकोर है पंडित है लोध है क्या है आर्थिक इस्तिती गर्बल है तो उसको आरक्षन का फायदा दिया जाए कुछ ऐसी वेवस्था की जाए आपकी पार्टी पक्षदर है देखें निश्चित रूप से हम तो सबसे बड़ी लड़ाई खतम करने की बात कर रहा है कि जन्गर्णा करके आप सबको आरच्छर दे दो जिसका जितना हिस्सादारी हो उसको उतका हिस्सा दे दो एक बात दूसरी महत्पूर बात है जैसे कोई भी वेकते है मालीजे मैं क्रीमी लेयर हो गया मनोजा तो क्रीमी लेयर हो गया और आरच्छर से अलग हट गया तो कहा जाएंगे सामाने वर्ग में जाएंगे अब वो आरच्छर नहीं लेंगे बैकवर्ट का अगर दलित होंगे तो द कि जिसको आरक्षन नहीं लेना है वो सामान वर्ग में लड़ाई लड़े और उसमें अपको लगता है कि आज की जेट में ऐसा कोई है जो आरक्षन का फायदा नहीं लेना चाहता वो तो मजबूरी है जिनको नहीं मिल रहा है आपकी जानकारी के लिए बता दू कि आज की जेट में तमाम सारे ऐसे बैकवट दलित है जो सामान वर्ग से अपनी लड़ाई जो अपनी काबलियत के दम पर समा लड़ाई लड़के सामने आते लेकिन तब इन सवन क्लास के लोगों को बड़ी दिक्कत है कि हमारे इसमें क्य है पर सुनिश्चित हो जाए तो फिर दूसरे के अगर घर जाकेंगे तो प्रश नहीं उठेंगे अर्विन जादव मनोजादा ची जो बात अभी कहें कि जिनको आर्क्षन का फादा मिल रहा है वो सामाने वर्ग में भी पहुंसते हैं सामाने वर्ग को तकलीव होती है जिनको आरक्षन का फायदा नहीं मिल रहा है और जिनके लिए कोटे की विवस्ता की गई है तो कोटे पर निर्धारित रहे हैं मैं कह रहा हूं अच्छा जी अगर वो आपने दम पे पढ़ करके मैं कह रहा हूं कि मेरा पूरे उत्तर परदेश में सातवा अस्थान था मेरी काउंसलिंग जनरल रेंक से होई तो क्यों होनी चाहिए दिक्कत जनरल जात को अगर मैं पढ़ने में तेज था तो सातवा अस्थान लाया उतर परदेश में तो मेरा हुआ जनरल में काउंसलिंग तो क्यों दिक्कत होगी अगर मैं पढ़ करके अगर कोई पिछड़ा या तो पर पर ना काबिया बनाई यह जिस आप यह बता दीजिए आरक्षन के हिताब से फिर अगर यह करेंगे कि इस इस कोटे से इतने डॉक्टर होंगे तो फिर इलाज करवाएंगे क्या यह भी सुरिशित कर देना चाहिए कि जिनको कोटा मिला उसी समाज के लोगों का उचार अच्छ जी दो मिनट मेरा सुन लिजी मैं कह रहा हूं कि ठीक है आर हच्चन को खतम कर दीजियों कि लेकिन जिन लोगों ने इन पिछडे इन दलित इन अति पिछड़े इन अति दलितों को वंचित किया तो क्या उनको हम लोग वंचित कर दे आज पर के हिंवत नहीं है हम्मत तो सभी की पर्खी जाती है ना वक्त रहने पर कौन कितनी हिंवत दिखा पाता है आपने पूरी तक्रिवान एक घंटे की डिवेट सुने इस पूरी डिवेट में खुद की राजनी चमकाने से ज़्यादा नदर कुछ भी नहीं आया हाला कि अशोक पांडे जी ज़रूर कह रहे हैं कि हमारी नियाद साफ है उनके सायोग्यों को इस पर भरोसा नहीं है लेकिन क्या वाकरी में आपको नहीं लग रहा है कि असल जड़ यह आरक्षन है जिसकी बज़े से कहीं न कहीं जो जातियों में बटवारा हो रहा है पहले तो धर में होता तब जातियों में भी बटवारा हो रहा है आरक्षन की यह ववस्ता लागू रही और जैसा करें कि जि पिछडा समाज है जो कुछला समाज है रहा है कई सालों से जो लगा रहा है रहा है उसको आगे बढ़ाने के लिए आरक्षण चाहिए लेकिन आरक्षण एक हर आदमी को जाती की आधार पे उस तरह से नहीं होना चाहिए कि अगर आगे बढ़ गए तो निश्चित रूप से क्रीमी लेर की बाद जो हम लोगों ने की थी मैं चाहता हूँ वहां पे उस चीज़ उस पे विचार किया जाए जो कि जब तक वहां जगे खाली नहीं होगी तो जो पिछड़ा है उसको आगे बढ़ने का पढ़ने का और आगे आने का नौकरियों में आने का मौका कैसा मिल दीजे जो बैट गया है उसका हाथ पकड़कर खड़ा कर दीजे और जो खड़ा है हाथ पकड़कर उसे दोड़ा दीजे लेकिन हैरानी इस बात को लेकर होती है कि आरक्षन का फायदा उन भागने वाले लोगों को ही दिया जाता है जो भाग पाने में सक्षम है लेटा हु झाले कर दो पनमेस।